हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो हम नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं क्लास टेंथ की, वो हम जो हमने स्टार्ट किया था chapter number two magnetic effect of electric current, उसका आज हम दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, magnetic field के बारे में। इससे पहले आपको मैंने मैग्नेट के बारे में बताया था और मैग्नेट की क्या प्रॉपर्टी होती है वो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, ठीक है। तो आप उसको पिछली वीडियो में जाके देख सकते हो। आज हम पढ़ेंगे magnetic field के बारे में, कॉन्सेप्ट ऑफ magnetic field. तो क्या होता है magnetic field? तो आपका, आपको पता है आपका एक मैग्नेट होता है, ठीक है। एक हम बार मैग्नेट लिख लेते हैं, यहाँ पे बना लेते हैं एन एस, ठीक। अब ये बार मैग्नेट जो है या ये मैग्नेट जो है, इसके चारों ओर क्या होता है, एक, एक अपना फील्ड होता है, ठीक है। फील्ड का मतलब जैसे आप लोगों ने देखा होगा आपका एक घर है, ठीक, तो घर में आपका फील्ड कहाँ तक होता है, जहाँ तक आपके घर की बाउंड्री होती है, ठीक है। सपोज इतनी बाउंड्री है तो ये आपका फील्ड है, यानी यहाँ तक आपका क्या है, एरिया है, ठीक। तो वैसी मैग्नेट का भी क्या होता है, अपना एक एरिया होता है, फील्ड होता है, जहाँ तक, जहाँ पे क्या होता है, किसी दूसरे मैग्नेटिक मटेरियल को अगर आप लेके आते हो तो उस पर या तो अट्रैक्शन हो रहा हो या रिपल्शन का एक्सपीरियंस हो रहा हो, तो वहाँ तक उसका क्या होता है, फील्ड होता है, ठीक है। अब अगर आप किसी मैग-, किसी मैग्नेटिक मटेरियल को अगर यहाँ तक लेके आ रहे हो तो इस पे क्या लगेगा, या तो फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा मतलब या तो अट्रैक्शन होगा या रिपल्शन होगा, ठीक। अगर मान लो किसी मैग्नेटिक मटेरियल को आपने यहाँ पे लेके आए तो इस पे कोई ना तो फोर्स लगेगा, यानी ना तो इसमें अट्रैक्शन होगा ना इसमें रिपल्शन होगा, क्योंकि ये इसके फील्ड से बाहर है। इसका फील्ड कहाँ तक है, केवल यहाँ तक, ठीक है, इस तरीके से। तो ये होता है आपका क्या, magnetic field का कॉन्सेप्ट, यानी किसी मैग्नेट के चारों ओर ऐसा स्पेस, यानी the space around a magnet where it influence attraction और रिपल्शन, यानी जहाँ पे उसको अट्रैक्शन और रिपल्शन का क्या होता है, एक्सपीरियंस होता है, उसको magnetic field of the magnet बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक इसका क्या है, magnetic field है, जहाँ जहाँ तक क्या होगा इसमें फोर्स लगेगा, ठीक। यहाँ तक इसका magnetic field नहीं है क्योंकि इस पे कोई फोर्स नहीं लगेगा आपका, ठीक। तो ये तो था magnetic field के बारे में। इसका एग्जांपल मैंने ये दिया था आपका, जैसे घर है उसके चारों ओर जहाँ तक आपकी बाउंड्री वहाँ तक आपका फील्ड है, यानी वहाँ तक आपका कब्जा है। अगर वहाँ तक कोई दूसरा आदमी आपकी जगह को नहीं छेड़ सकता, इस तरीके से आप इसमें समझ सकते हो। अब हम नेक्स्ट हम इसमें पढ़ते हैं properties of magnetic field lines, ठीक। तो properties of magnetic field lines की, magnetic field lines की आपकी प्रॉपर्टी पढ़नी है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि magnetic field lines होती क्या है। तो ये एक तरीके की क्या होती है, इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट यही है कि जो magnetic field lines होती है एक इमेजिनरी लाइंस होती है। जैसे अगर आप, मैं एक मैग्नेट बनाऊँ दोबारा, तो आपको बताइए इसमें ये एन होता है, ये एस होता है। तो क्या होता है, इसमें हमने कुछ इमेजिनरी लाइंस खींची होती है जो कहाँ से कहाँ की तरफ चलती है आपकी, एन से एस की तरफ, इस तरीके से, ठीक, और इस तरीके से चलती है। तो ये इमेजिनरी लाइंस हमें क्या शो करती है कि यहाँ तक इसका magnetic field है। ऐसा एक्चुअल में ये लाइन आपकी जाती नहीं है, केवल इसको हमने एक्सपेरिमेंट के थ्रू इसको ड्रॉ किया है, ठीक है, क्योंकि ये इमेजिनरी लाइंस है, इसको हमने इस तरीके से की ऐसा हो सकता है, ऐसा हमने इसमें इमेजिन करा है कि ये magnetic field lines होती है जो आपकी एन से एस की तरफ इससे ऐसे निकलती है किसी भी मैग्नेट से, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपकी क्या है, एक इमेजिनरी लाइंस होती है जो मैग्नेट के एन पोल से एस पोल की तरफ चलती है। तो पहला पॉइंट तो आपको ये याद यही याद रखना है, और यही आपकी magnetic field lines होती है, यही आपका magnetic field बनाती है। जहाँ तक ये magnetic field lines होगी ना, वहीं तक आपका magnetic field होगा। यानी यहाँ तक आप किसी ऑब्जेक्ट को लेके आओगे तो उस पर या तो अट्रैक्शन होगा या रिपल्शन होगा, अगर उसके बाहर आप लेके आते हो तो उस पर कुछ नहीं होगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट, ये हमेशा क्या होती है, क्लोज कंटिन्यूअस कर्व होती है। आपको दिख रहा है ये कैसी है, ये जाती है मैग्नेट के बाहर एन से एस की तरफ और मैग्नेट के अंदर आती है एस से एन की तरफ, इस तरीके से, ठीक है। मैग्नेट के बाहर एन से एस और मैग्नेट के अंदर एस से एन, तो क्या बन रही है, कुछ इस तरीके से बन रही है ना, ये क्लोज कर्व पाथ बनता है इसमें, ठीक है, कंटिन्यूअस क्लोज कर्व पाथ। तो यही मैंने इसमें लिखा है सेकंड पॉइंट, एन से एस जाता है आउटसाइड और इनसाइड आपका जाता है एस से एन, ठीक। तो दो पॉइंट आपके क्लियर हो गए होंगे। तीसरा पॉइंट हम देखते हैं, the tangent at any point on the magnetic field gives the direction of magnetic field at the point. अगर मान लो आपको इसमें कहीं भी, भी आपको magnetic field की डायरेक्शन निकालनी है, तो आपकी ये जो magnetic field lines होती है, इससे हम क्या करते हैं, magnetic field की डायरेक्शन निकालते हैं। तो हम क्या करते हैं, कोई भी एक पॉइंट ले लेते हैं, सपोज ये वाला पॉइंट ले लिया हमने magnetic field lines का, यहाँ पे हम एक खींचते हैं टेंजेंट इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या शो करेगा, magnetic field की डायरेक्शन, क्या शो करेगा, magnetic field की डायरेक्शन। ऐसी यहाँ पे आप यहाँ पे खींच लो एक टेंजेंट, ठीक, इस तरीके से, तो ये भी आपकी magnetic field की डायरेक्शन शो करेगा, ठीक है। तो किसी भी पॉइंट में यहाँ पे खींच लो, यहाँ खींच लो, ठीक है, यहाँ पे खींच लो, तो कहीं भी आप, आप खींचते हो तो वहाँ पे क्या होता है, वो magnetic field की डायरेक्शन को शो करता है। तो यही मैंने आपका बताया तीसरे पॉइंट में, ठीक है। फोर्थ पॉइंट देखते हैं। फोर्थ पॉइंट है, पॉइंट है कि आपका magnetic field lines do not intersect each other, यानी जो ये magnetic field lines है, जैसे सपोज ये आपकी एक magnetic field lines आपकी आ रही है ऐसे, और एक magnetic field lines इस तरीके से जा रही है, ठीक है। तो इसने कहा कि, कि कभी भी दो magnetic field lines एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, तो ये कंडीशन आपकी कभी नहीं आएगी। Magnetic field lines आपको देख रहा होगा कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती, चाहे वो कितने भी क्लोज होंगी, यहाँ से आपकी और भी जा सकती हैं इस तरीके से, ठीक है, मगर वो कभी भी एक दूसरे को टच नहीं करेगी, इंटरसेक्ट नहीं करेगी। अब इसका रीजन भी है कि क्यों नहीं करती। अगर मान लो इस पॉइंट पे इसने इन्होंने इंटरसेक्ट कर भी लिया, तो अगर आप यहाँ पे magnetic field की डायरेक्शन निकालो, अगर आप इस वाली, इस वाली लाइन के लिए magnetic field की डायरेक्शन निकालते हो, तो अभी, अभी मैंने आपको बताया था आपको यहाँ पे एक टेंजेंट खींचना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है? ऐसी अगर आपको इस वाली magnetic field lines का निकालना है, ठीक है, यहाँ पे टेंजेंट खींचना है, यहाँ पे आपको magnetic field की डायरेक्शन बतानी है तो आपको यहाँ पे टेंजेंट खींचना होगा, ठीक है? तो यहाँ पे ये magnetic field की डायरेक्शन ऐसी हो जाएगी। तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे एक ही पॉइंट में magnetic field की दो डायरेक्शन है, इस वाली लाइन, इस वाली लाइन के लिए ये है, इस वाली लाइन के लिए ये है। तो एक ही पॉइंट पे आपकी magnetic field की दो डायरेक्शन नहीं हो सकती, ठीक है? तो इसलिए कभी भी एक लाइन दूसरी लाइन को टच नहीं कर सकती, ठीक है? किसी भी पॉइंट पे magnetic field की डायरेक्शन हमेशा एक ही होती है, कभी भी दो नहीं हो सकती, ठीक? तो इसलिए कभी भी एक लाइन दूसरे लाइन को टच नहीं कर सकती। फिफ्थ पॉइंट है, ये आपका क्वेश्चन आता भी है, why magnetic field lines do not intersect each other, तो इसका रीजन यही लिखना है आपको, ठीक है? फिफ्थ पॉइंट है कि आपका जितनी magnetic field लाइन आपकी क्लोज होती है उतना ज्यादा magnetic field होता है। सबसे ज्यादा magnetic field आपके पोल्स में होता है। यहाँ पे जो magnetic field होता है वो सबसे ज्यादा होता है यहाँ और यहाँ, क्योंकि यहाँ पे magnetic field लाइन्स क्या होती है, क्लोज होती है बहुत, सब आके यहाँ मिलती है ऐसे, ठीक है? और यहाँ को magnetic field क्या होता है, कम। तो जहां पे जितनी ज्यादा magnetic field होगी, magnetic field lines होगी, वहां पे उतना ज्यादा magnetic field आपका बनेगा। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा होता है। तो ये थे इसके पांच point properties of magnetic field. I hope आपको समझ में आया होगा magnetic field के बारे में और magnetic field lines की प्रॉपर्टी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपका एग्जाम में आता है बहुत बार, ठीक है? तो इसको आप जरूर क्लियर, क्लियर कीजिएगा और आपको अगर कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट कीजिएगा, मैं आपका जो भी डाउट होगा उसको क्लियर करूंगा। तो थैंक यू।